हाई दोस्तों आज हम positive breakout stock के बारे में जानेंगे जो कौन से है जिसने positive breakout दिया है जो 50 days के moving average को cross करके गई है जी हाँ उससे पहले हमरे चलाव को जरू सब्सक्राइब करें दोस्तों सब्सक्राइब का बटन दबाइए सबसे पहला stock है जिसने breakout दिया है वो है supply limited जी हाँ जो अभी 892.30 रुपीज पर जो के चल रहा है जी हाँ इसने जोई के इसका जो के moving average जो है 50 days का वो 911 रुपीज है जी हाँ दोस्तों 911.1 रुपीज है जी हाँ एक पर दस पर अब next stock है वो है दोस्तों भारत electronics limited इसका भी जो के भाव जो चल रहा है वो है 196.40 रुपीज का जी हाँ दोस्तों 40 पैसा अब जो कि इसका जो के यह है 50 days का moving average पास 603 रुपया है जी हाँ दोस्तों 603 रुपया 10 पैसे का जी हाँ अब जो के next stock है वो है हमारा JSW energy जिसका जो है के moving average तो अभी जो है के 304 रुपय पर चल रहा है और इसका 304.20 पैसा जो है क 50 days का moving average है जिसको जो कि इसने breakout करके जो की नीचे आ गया है फिर से दोस्तों ये इस बात के थ्यान रखिए चलिए आप जो के next stock देखते हो से पहले हमारे चनल को जरूर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब का बटन बाइए बेल आकन को हीट करें लाइ हैं दोस्तों धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए